नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। हमारे रसोई घर से आज खुशबू आ रही है राजस्थानी की प्रसिद्ध dal baati, क्योंकि आज हमने यही बनाई है। ये जो dal baati है खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। तो देखो, dal baati बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दाल। तो एक कप चना दाल और आधा कप काली उड़द दाल। इसको मैंने दो घंटे पहले से ही भिगो के रख दिया था। अब गैस को ऑन करके कुकर रख देना है। ये भिगोई हुई चना दाल और उड़द दाल है ये ये एक कप चना दाल है और आधा कप काली उड़द दाल है। इसके अंदर मैंने दो गिलास पानी डाल दिया है, नमक और ना थोड़ा सा हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच, आधी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। अच्छे से मिलाकर कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम चार विसल यानी कि चार सीटी आने तक पकाएँगे। जब तक ये पक रही है ना, मैंने एक कढ़ाई में डाल दिया है पानी। यहाँ पर मैंने तीन से चार गिलास जितना पानी डाला है, इसे हम गर्म होने देंगे। बाटी के लिए आटा गूंदेंगे तो दो कप गेहूँ का आटा, आधा कप बारीक वाली या मोटी वाली सूजी और चौथाई कप बेसन, स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच अजवाइन को मसल कर डालें और आधी छोटी चम्मच सौंफ यानी कि फेनल सीड। अब इन सभी चीज़ों को आटे के अंदर हमें अच्छे से मिलाना है और मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ घी। तो मैंने इसके अंदर एक बड़ा चम्मच घी डाल दिया है। अच्छे से सभी चीज़ों के अंदर इसे हमें मिलाना है। देखो इस तरह से मिलाने के बाद अब हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो ये जो राजस्थानी की प्रसिद्ध dal baati है ना, तो ये बाटी का हम आटा गूंद रहे हैं। तो बाटी का जो आटा होता है वो ना ही ज़्यादा सख्त होता है यानी कि ना ही ज़्यादा कड़क होता है और ना ही ज़्यादा नरम यानी कि सॉफ्ट भी नहीं होता है, मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंदना है। इसलिए ना एक साथ पानी डालने की गलती ना करें, थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालें और कुछ इस तरह से आपको गूंदना है आटा, ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम। बस अब थोड़ा सा आटा लेंगे, इसे अच्छे से अपने दोनों हाथ के जो उंगली और अंगूठे उससे फैला लेंगे और उसके बाद इसकी बाटी बनाएँगे। देखो गोल गोल ही बाटी बनानी है। तो बस जैसे मैं करती जा रही हूँ इसी तरह से मैंने ये सारी बाटी बना ली है। और ये जो हमने पानी गर्म करने रखा था वो भी एकदम अच्छा गर्म हो गया है पानी। तो हम एक एक करते हुए ये बाटी इसके अंदर डालेंगे और जैसे आप सारी बाटी डाल देना तो इसे बिल्कुल भी मिक्स, इसे बिल्कुल भी चलाना नहीं, इसे ऐसे ही रहने देना एक से दो मिनट तक। एक से दो मिनट के बाद इसे बीच-बीच में आपको इस तरह से करछी की मदद से चलाना है यानी कि मिक्स करना है। और इसे लगभग पानी के अंदर ना आपको बारह से पंद्रह मिनट तक लिए पकाना है ताकि ये कच्ची ना लगे। जैसे ही बारह से पंद्रह मिनट हो जाए ना तो एक बड़े से बर्तन में एक कपड़ा रख दीजिएगा, एकदम साफ कॉटन का कपड़ा, और इसके अंदर आपको ये बाटी निकाल देनी है। और ये जब तक ठंडी हो रही है ना बाटी, यहाँ पर देखिए दाल भी अच्छे से पक गई है। तो मैंने ढक्कन को हटा लिया और अच्छे से मिला लिया है। कढ़ाई में मैंने डाल दिया दो बड़े चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो चौथाई चम्मच राई, चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग, छः से सात कड़ी पत्ते, दो बारीक कटी हरी मिर्ची और ना दो बारीक कटे हुए प्याज। हरी मिर्ची को बीच से काट लेना इन सबको अच्छे से भूनना है। साथ ही साथ मैंने आधी चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट भी डाल दी थी कि ये भी अच्छे से भुन जाए। प्याज को हमें ज़्यादा लाल होने तक नहीं भूनना है, बस दो मिनट काफ़ी है। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, चौथा एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी आप नमक और मसाले अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और दाल को पकाते वक्त भी हमने नमक और हल्दी डाला था, इसलिए स्वाद के अनुसार ही डालना। अच्छे से मसालों को एक से दो मिनट तक भूनना। अब ये पकी हुई दाल इसके अंदर डाल देनी और इसे अच्छे से मिलाना है। इस तरह से मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक गिलास भरकर पानी और। तो यहाँ पर एक बड़ा गिलास मैंने पानी डाला। टोटल मैंने दाल के अंदर तीन ग्लास पानी का इस्तेमाल किया। दाल को पकाते वक्त दो ग्लास और ये तड़के के बाद मैंने एक गिलास, यानी टोटल तीन ग्लास का इस्तेमाल किया पानी का। अब इसके अंदर मैंने दो टमाटर लंबे कटे हुए डाल दिए और थोड़े से धनिया के पत्ते। अब इस दाल को हमें लगभग छः से सात मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में इस तरह से मिक्स भी करते जाइएगा, अच्छे से उबाल भी आता जाएगा। और लीजिए छः से सात मिनट हो चुके हैं, ये बढ़िया सी दाल बन चुकी है। तो अब इसके ऊपर एक तड़का लगाएँगे घी का। तो दूसरी साइड गैस को ऑन करके मैंने तड़का पैन रख दिया है, एक बड़ा चम्मच घी डाल दिया है। जैसे ही घी गर्म हो जाए ना तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है बारीक कटी हुई छः से सात लहसुन की कलियाँ। जैसे ही लहसुन इस तरह से भून जाए ना तो आधी चम्मच इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालकर तुरंत ही गैस को बंद कर लेना, नहीं तो लाल मिर्च पाउडर जल सकता है। और ये तड़के को दाल के अंदर डालकर बस अच्छे से मिला लीजिए। तो दाल बाटी की जो दाल है बनकर तैयार है। ये सच्ची में इतनी बढ़िया लगती है, आप इसे चावल के साथ भी ले सकते हैं, गजब की लगती है। अब हमें बाटी को फ्राई करना है यानी कि तलना है, तो उसके लिए जो तेल है ना वो एकदम अच्छा गर्म होना चाहिए। जैसे ये तेल अच्छा गर्म हो जाए तो एक एक करके इस तरह से आपको बाटी डालनी है और एकदम ही ऊपर से क्रिस्पी कुरकुरी अच्छा सुनहरा कलर आ जाए तब तक इसे आपको फ्राई करना है यानी कि तलना है। सच बता रही हूँ, ये जो दाल बाटी है ना, कुछ आपको अच्छा खाने का मन कर रहा है, कुछ मज़ेदार सा, या फिर राजस्थान नहीं जा पा रहे तो घर पर ही राजस्थान आ जाएगा। सच बता रही, इतनी स्वाद वाली ये दाल बाटी बनती है। तो यहाँ पर अब देखिए ऊपर से सुनहरा कलर भी आ गया, एकदम ये क्रिस्पी ऊपर से हो गई है। तो बस इसे खाना कैसे, देखो ये बाटी जब आपको लगे आप इसे छू पा रहे हैं, आपको लगे ना, तो बस इस तरह से बाटी के टुकड़े कर लीजिए। इसके ऊपर ये बनाई हुई बढ़िया सी दाल डाले और हाँ, दाल बाटी घी के बिना अधूरी है, तो गरम गरम घी ऊपर से डाले और थोड़ा सा प्याज कटा हुआ। तो लीजिए ये स्वाद वाली राजस्थान की प्रसिद्ध दाल बाटी बनकर तैयार है। तो ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching.